Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है ना, वो है टॉपिक नंबर फाइव। हम सीडीपी की क्लासेस के अंदर चार टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं और साथ साथ में हम उनके पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी कर रहे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो नंबर फाइव है और इसका नाम है socialization process, यानी कि समाजीकरण। इसका समाजीकरण बच्चे का। तो देखिए इस टॉपिक को पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि समाजीकरण होता क्या है। समाजीकरण का मतलब इतना तो आप समझ गए होंगे कि ये समाज से रिलेटेड है, यानी कि बच्चा समाज में आता है, समाज की चीज़ों को समझता है, ठीक है, अपने आप को समाज के अकॉर्डिंग बदलता है, उसके अनुरूप अपने आप को चेंज करता है। तो ये सब क्या होता है, समाजीकरण होता है। जैसे पढ़ते हैं, देखिए बच्चा जन्म के समय, अच्छा एक चीज़ और, ये जो टॉपिक है ना एकदम छोटा सा टॉपिक है, लेकिन यहाँ से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं, ठीक है ना। ये छोटा सा टॉपिक है लेकिन यहाँ से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं, ठीक है ना, और एकदम छोटा सा टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चा जन्म के समय न तो सामाजिक होता है और न ही असामाजिक होता है, ठीक है। जब जब बच्चा जन्म लेता है उस टाइम तो क्या सामाजिक थोड़ी ना होता है, वो आएगा, अभी तो जस्ट पैदा हुआ है, तो आने के बाद वो धीरे धीरे लोगों से मिलेगा, अपनी फैमिली मेम्बर से मिलेगा, धीरे धीरे उनको क्या करने लगेगा, जानने लगेगा, तभी तो वो सामाजिक होना स्टार्ट करेगा। तो जब बच्चा जन्म लेता है ना, तो वो न तो सामाजिक होता है और न ही वो असामाजिक होता है। बाद में धीरे धीरे उसमें सामाजिक और असामाजिक के गुण आते हैं। वह धीरे धीरे समाज को क्या करता है, एडोप्ट करता है। भाई लोगों से मिलेगा, अपनी फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनसे बातचीत करेगा, उनसे मिलेगा, धीरे धीरे जैसे जैसे वो बड़ा होता जाएगा ना, तब उसके अंदर ये सब गुण आने स्टार्ट होते हैं, ठीक है। अर्थात अपने आप को समाज के अकॉर्डिंग ढालना, समाज के अकॉर्डिंग मूल्यों को समझना, समाज के समाज के रीति रिवाज हैं, मतलब यानी कि आपके जो कस्टम्स हैं, आपके जो वैल्यूज़ हैं, उन्हें क्या करेगा, वो समझने लगेगा और उन्हें धीरे धीरे अपनाने लगेगा, ठीक है। जैसे इंसान को अपने social development, cognitive development, emotional development सभी के लिए समाज की जरूरत होती है। देखिए जैसे सोशल डेवलपमेंट है, अब बच्चे का सोशल डेवलपमेंट का मतलब क्या है, यानी कि उसका सामाजिक विकास। अब वो कब होता है, जब बच्चा लोगों से मिलेगा तभी तो होगा ना, उनसे बातचीत करेगा तभी तो उसका सोशल डेवलपमेंट होगा, ठीक है। तो रोल हो गया ना समाज का। अब कोग्निटिव डेवलपमेंट है, जब बच्चा लोगों से बातें करता है, धीरे धीरे क्या होता है, उसको सीखने को मिलता है लोगों से, नई नई जगह जाता है, वो नई नई चीज़ें सीखता है, यानी कि क्या हो रहा है, उसका ब्रेन डेवलप हो रहा है धीरे धीरे ऐसे करने से। तो किससे हो रहा है, इसमें भी समाज का रोल हो गया। अब एक है इमोशनल डेवलपमेंट। इमोशनल का मतलब क्या है, आपके इमोशन से रिलेटेड, तो नॉर्मल सी बात है, आप इमोशंस कब दिखाते हो? अब जब समाज में आप नई नई सिचुएशंस को देखते हो ना, आप गरीब को देख रहे हैं, किसी बीमार इंसान को देख रहे हैं, तभी तो आपके अंदर इमोशंस पैदा होते हैं ना। तो उसके लिए भी किसकी ज़रूरत है? आपको समाज की ज़रूरत है। तो देखिए तीनों के अंदर, सोशल डेवलपमेंट में भी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में भी और इमोशनल डेवलपमेंट में भी, हर जगह किसकी ज़रूरत होती है? आपको समाज की ज़रूरत होती ही होती है, ठीक है। अब समाजीकरण के द्वारा बच्चा क्या करता है, अपने कस्टम्स को, अपने वैल्यूज़ को, अपने रूल्स को, इन सब चीज़ों को क्या करता है, सीखना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो socialization से बच्चे का क्या होता है, socialization से बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट होता है। होलिस्टिक मतलब होता है संपूर्ण, ठीक है, बच्चे का संपूर्ण डेवलपमेंट होता है। भाई देखिए सोशल डेवलपमेंट भी आ गया, कॉग्निटिव भी आ गया, इमोशनल भी आ गया, सब कुछ तो आ गया। तो इससे क्या होता है, बच्चे का सोशल यानी कि बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट होता है इससे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, agency and agents of socialization. देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा, और आप देखना जो मैंने पीवाईक्यू करवाए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, उसमें सारे के सारे यही क्वेश्चन आए हैं एजेंसी से रिलेटेड, यानी कि एजेंसी या एजेंट से रिलेटेड। अब यह होता क्या है, देखिए एजेंसी या एजेंट्स क्या होते हैं, ये वो एक प्रकार से ये बच्चे के socialization के अंदर क्या करते हैं ना, हेल्प करते हैं, यानी कि एक जरिया होता है जिसके द्वारा क्या होता है, बच्चे का socialization होता है, ठीक है ना। तो कैसे, अब देखिए इसके अंदर क्या आता है, सबसे पहले आता है प्राइमरी एजेंसी। प्राइमरी एजेंसी का मतलब है प्राथमिक, प्राइमरी मतलब क्या होता है, प्राथमिक। अब प्राथमिक क्या होता है, प्राथमिक का मतलब होता है सबसे पहले, यानी कि आप इसको प्रायोरिटी दो, दोगे ही दोगे, ठीक है ना। जैसे देखिए अब इसके अंदर आती क्या है, आपकी फैमिली, सिर्फ और सिर्फ आपकी जो फैमिली है ना वो आती है प्राइमरी एजेंसी के अंदर, ठीक है। यानी कि primary agency of the socialization क्या होगा, आपकी फैमिली होगी। पता नहीं ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। अब ये देखिए फैमिली को क्यों बोलते हैं भाई, जब बच्चा पैदा होता है, जब वो दुनिया के अंदर आता है तो सबसे पहले किससे मिलता है, अपनी फैमिली से ही मिलता है ना। धीरे धीरे वो बड़ा होना स्टार्ट होता है तो किससे मिलता है, अपने पापा को पहचानने लगता है, माँ को पहचानने लगता है, भाई बहन को पहचानने लगता है, दादा दादी को पहचानने लगता है। तो यानी वो सबसे पहले किससे कनेक्ट हो रहा है, अपनी फैमिली से कनेक्ट हो रहा है ना। तो इसलिए फैमिली को क्या बोला गया है, समाजीकरण की प्राथमिक एजेंसी माना जाता है, ठीक है। देखिए यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख रखी है। अब परिवार को बच्चे की प्राथमिक एजेंसी माना जाता है, क्यों? क्योंकि जब बच्चा जन्म लेता है ना तो सबसे पहले वो अपने परिवार के बीच रहता है, जहाँ पर उसे अपने फैमिली मेम्बर्स जैसे कि दादा दादी हो गए, चाचा चाची हो गए, सबसे क्या मिलता है, प्यार मिलता है उसको, ठीक है। तो इन सब का बच्चे के समाजीकरण के ऊपर क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अब आगे देखिए मैंने लिखा है बच्चे का समाजीकरण सबसे पहले अपने परिवार से स्टार्ट होता है।
तो क्वेश्चन सही बन गया। अब सबसे पहले बच्चे का जो समाजीकरण है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, किससे स्टार्ट होता है? बच्चे के परिवार से स्टार्ट होता है, यानी कि फैमिली से स्टार्ट होता है। तभी तो इसे प्राइमरी एजेंसी बोलते हैं, इसलिए इसे क्या कहते हैं? प्राइमरी एजेंसी बोलते हैं। तो बस यही क्वेश्चन आता है, अब बच्चे की socialization की प्राइमरी एजेंसी क्या है? वो है फैमिली। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब आता है सेकेंडरी एजेंसी। प्राइमरी एजेंसी तो हो गई, नेक्स्ट उसके बाद है सेकेंडरी एजेंसी। अब देखिए सेकेंडरी एजेंसी के अंदर आता है स्कूल आपका, आपके नेबर्स हो गए, आपके पीयर ग्रुप्स हो गए। पीयर ग्रुप्स का मतलब होता है समकक्षी, जो आपके साथ पढ़ते हैं, आपके फ्रेंड्स हो गए, आपके दोस्त हो गए, मीडिया हो गया, ठीक है, रिलीजन हो गया, कास्ट हो गया, लैंग्वेज हो गया, ये सब किसके अंदर आते हैं? सेकेंडरी एजेंसी। अब देखिए मीडिया है, मीडिया में सब कुछ आ जाता है, मास मीडिया के अंदर टीवी हो गए, अखबार हो गए, न्यूज़ चैनल हो गए, वो सब, यानी कि जहाँ से फिल्म्स वगैरह हो गई, यानी जहाँ से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा है, आपका क्या हो रहा है? समाजीकरण हो रहा है, आप समाज की चीज़ें वहाँ से सीख रहे हैं, ठीक है। जैसे अखबार में आप न्यूज़ पढ़ते हैं तो किसके बारे में पढ़ते हैं? समाज के बारे में तो पढ़ते हैं ना, समाज में आजकल क्या चल रहा है। टीवी में न्यूज़ देखते हैं, या फिल्म है वो भी कहीं ना कहीं आज के टाइम के अकॉर्डिंग बनाई जा रही है, ठीक है ना। तो उनसे क्या सीख रहे हो आप? आप समाज की चीज़ों के बारे में सीख रहे हो, ठीक है। अब देखिए जैसे स्कूल है, स्कूल में क्या क्या शामिल होता है? जैसे आपके टीचर्स हो गए भाई, आपके पीयर ग्रुप्स हो गए, ठीक है। वहाँ पे जो भी स्कूल के अंदर प्रेजेंट होता है ना, वो हर इंसान किसके अंदर आता है? स्कूल के अंदर आता है, ठीक है। तो स्कूल किस में आता है? आपकी सेकेंडरी एजेंसी में। जैसे नेबर्स हैं, नेबर्स में आपके फ्रेंड्स हो गए, आपके पीयर्स हो गए, ठीक है, ये सब किसमें आते हैं? नेबर्स में आते हैं। तो इन सबसे क्या होता है? इन सबसे होता है बच्चे का समाजीकरण, ठीक है ना। तो देखिए आगे है best secondary agency of socialization. देखिए अब सेकेंडरी एजेंसी के अंदर ये सब आते हैं, स्कूल भी आता है, नेबर्स भी आते हैं, पीयर ग्रुप्स भी आते हैं, फ्रेंड्स, मीडिया, सब कुछ आता है। लेकिन अगर बेस्ट पूछ लेना, अब socialization की बेस्ट एजेंसी कौन सी है, वो है आपकी स्कूल। अब आप पूछोगे सर स्कूल क्यों है? देखिए जब बच्चा पैदा होता है तो सबसे ज़्यादा किसके पास रहता है? अपनी फैमिली के पास रहता है, ठीक है। और जैसे ही वो धीरे धीरे बड़ा होता है, वो घर से बाहर निकलना स्टार्ट करता है, तो सबसे ज़्यादा जो टाइम है वो कहाँ पे वो स्पेंड कर रहा है, आप ये बताओ। स्कूल में रहता है ना फैमिली के बाद, कम से कम छः से सात घंटे तक हम स्कूल में रहते हैं ना, तो इसलिए स्कूल को क्या बोला गया है? सेकेंडरी एजेंसी ऑफ socialization, ठीक है। और दूसरी चीज़, वहाँ पे बच्चे का हर तरह से विकास होता है, वहाँ पे उसका इमोशनल डेवलपमेंट भी हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो उसके जो क्लास के फ्रेंड्स वगैरह हैं उनसे बातें करता है, उनसे मिलता है, उनके आचार विचार अपने प्रदान करता है, ठीक है ना। और वहाँ पे उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी हो रहा है, क्या कि क्योंकि वो पढ़ाई कर रहा है, उसका ब्रेन डेवलप हो रहा है। तो हर तरह की चीज़ें मिल जाती हैं आपको स्कूल के अंदर, तो इसलिए स्कूल को क्या बोला गया है? सेकेंडरी एजेंसी बोला गया है, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट देखिए, कैटेगरी ऑफ एजेंसीज। अब जो एजेंसी हमने बताई है ना, इनकी भी कैटेगरी है। जैसे सबसे पहले एक्टिव एजेंसी।
Active agency of socialization. Active agency का मतलब पता है क्या होता है? जहां पे बच्चा बोलकर, यानी जहां पे बच्चा एक्टिव रहता है, वो दूसरों से बातें करेगा, कन्वर्सेशन करेगा, ठीक है ना, जिनसे वो सीखेगा, ठीक है, यानी वो चुप नहीं बैठ रहा, वो बातें करके सीख रहा है, कन्वर्सेशन करके सीख रहा है। तो देखिए क्या लिखा है मैंने, यानी जहां पर बच्चा बातें करता, करता है, ठीक है, कन्वर्सेशन करेगा, जिससे क्या होगा, उसका समाजीकरण होगा, वह एक दूसरे से बात करके अपने विचार शेयर करेगा, यानी कि बच्चा कंप्लीटली क्या होता है, एक्टिव रहता है, ठीक है, एक दूसरे से क्या करता है, इंटरेक्ट करता है। जैसे हम एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे फैमिली है, स्कूल है, पीयर ग्रुप्स है, आपके नेबर्स हो गए, आपकी मीडिया हो गई, रिलीजन हो गए, ये सब क्या है, ये socialization की एक्टिव एजेंसी है, ठीक है ना। क्या है, एक्टिव एजेंसी। यहाँ पे बच्चा बात करता है एक दूसरे से, तब वो सीखता है चीज़ों को, ठीक है। ऐसे नहीं है कि चुपचाप बैठा हुआ है, सामने वाला भी कुछ नहीं बोल रहा है, एकदम शांत है सब कुछ माहौल, तो इसलिए इसको बोलते हैं एक्टिव एजेंसी, यानी कि आप सुन के, आप बातें करके चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है। एक होता है पैसिव एजेंसी। अब पैसिव एजेंसी क्या होता है भाई, पैसिव का मतलब होगा निष्क्रिय। अगर हम हिंदी में बात करते हैं, पैसिव होता है निष्क्रिय, यानी कि आप कुछ नहीं कर रहे, आप चुपचाप हो, आप ना तो किसी से बात कर रहे हो, ठीक है, किसी से कन्वर्सेशन नहीं कर रहे आप, ना सुन के कुछ सीख रहे हो, ये होता है पैसिव एजेंसी ऑफ socialization, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल क्या है, एकमात्र लाइब्रेरी को बोलते हैं हम पैसिव एजेंसी ऑफ समाजीकरण। क्यों? क्योंकि लाइब्रेरी के अंदर आप जाते हो, आपका socialization तो हो रहा है ना, आप काफी लोगों के बीच में बैठे हुए हैं ना, तो आप समाज में तो बैठे हुए हैं, आपका समाजीकरण तो हो रहा है, लेकिन वो क्या है, वो पैसिव है। क्यों? क्योंकि वहां पे आप अकेले बैठते हैं, चुपचाप रहते हैं, किसी से बात नहीं करते, किसी से बातों के द्वारा नहीं सीख रहे आप, कन्वर्सेशन नहीं कर रहे आप, ठीक है। तो इसलिए लाइब्रेरी क्या बोलते हैं, पैसिव एजेंसी बोलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, देखिए socialization के ना कुछ स्टेजेस होती हैं, हम उन स्टेजेस के बारे में बात करेंगे कि भाई किस स्टेज में बच्चे का socialization कैसे होता है, ठीक है। जैसे प्रीनेटल स्टेज है, यानी प्रसव पूर्व, जब बच्चा माँ की गर्भ में होता है नौ महीने तक, तो नो, नॉर्मल सी बात है, जब बच्चा माँ के गर्भ में, तो हमें कैसे पता चलेगा कि भाई उसका socialization हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस बारे में हम कुछ बता ही नहीं सकते अगर इस एज में बच्चा किस तरीके से बिहेव करता है या वो अंदर क्या सोच रहा होगा, सोचता भी है या नहीं सोचता, हमें इस चीज़ के बारे में कुछ भी नहीं पता होता। तो यहाँ पे socialization के बारे में हम कुछ भी बोल ही नहीं सकते, ठीक है। नेक्स्ट है इन्फेंसी स्टेज, यानी कि प्रारंभिक अवस्था, ये होती है जीरो से दो वर्ष तक, ठीक है, यानी कि बच्चा जन्म ले चुका है और जीरो से दो वर्ष तक। देखिए इस स्टेज में बच्चा सबसे ज़्यादा अपनी फैमिली के बीच में रहता है और बच्चे का जो socialization है ना, सबसे पहले अपने परिवार से ही शुरू होता है। ये चीज़ मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ। जो बच्चे का socialization है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, अपने परिवार से शुरू होता है। इसलिए परिवार को क्या बोलते हैं, socialization की प्राइमरी एजेंसी कहा जाता है। सिर्फ इतना ही याद रखना है इसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है अर्ली चाइल्डहुड यानी कि पूर्व बाल्यावस्था, ये कितनी होती है? दो से छः साल तक होती है, ठीक है। जो बच्चे का socialization है ना, वो सबसे तेज होता है इस एज के अंदर, ठीक है। क्यों होता है भाई? बच्चा जन्म लिया जीरो से दो साल तक, तो उस टाइम उस टाइम बच्चा इतना छोटा होता है कि आप उसको घर के अंदर ही रखते हो। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होना स्टार्ट होता है ना, जैसे जैसे वो चलना स्टार्ट होता है ना, तो वो खुद घर से बाहर निकलना स्टार्ट कर देता है। आप उसको रोकने की कोशिश करते हो, जैसे साइड में किसी और का घर है, आपके नेबर्स हैं, उनके घर पे चला जाएगा, ठीक है ना। आप इनको प्रैक्टिकल चीज़ों से कनेक्ट करके देखिए, जाता है ना बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा होता है वो कोशिश क्या करता है, अगर मैं घर के गेट से बाहर निकलूँ किसी भी तरीके से, ठीक है। तो यानी इस एज में बच्चे का सबसे तेज होता है। क्यों? क्योंकि वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है और वो घर से बाहर निकलना स्टार्ट करता है। वो पार्क में जाएगा, वो आपके पड़ोसी हैं उनके पास चला जाएगा, धीरे धीरे वो स्कूल जाना स्टार्ट करता है, ठीक है। तो इसलिए इस स्टेज में बच्चे का जो socialization है वो सबसे तेज होता है, ठीक है। अब आगे देखिए, इस स्टेज में बच्चे का socialization है ना वो मेनली स्कूल की वजह से होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आजकल जो छोटे बच्चों का स्कूल आ रहा है हम वो कहीं ना कहीं स्टार्ट कर देते हैं बच्चों को, ठीक है। जैसे नेबर्स है उनकी वजह से होता है, उसके जो फ्रेंड सर्कल बनता है छोटे छोटे बच्चों का उनसे होता है, ठीक है। तो बच्चा अपने पीयर ग्रुप्स का सदस्य पहली बार बनता है। देखिए मैंने यहाँ पे इसको रेड क्यों किया है, क्योंकि देखिए इनके ऊपर तीनों जो तीनों चारों जो स्टेज है ना, हर जगह पीयर ग्रुप्स की बात की गई है। तो देखिए सबसे पहले जब पूछे ना कि बच्चा सबसे पहले सदस्य कब बनता है अपने पीयर ग्रुप्स का, तो वो तो बनता है अर्ली चाइल्डहुड स्टेज में, ठीक है। आपको ये बात याद रखनी है, अब सबसे पहले कब बनता है, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर। अब आगे देखते हैं मिडल एंड लेट चाइल्डहुड यानी कि पश्च बाल्यावस्था। अब ये कब तक होती है, ये होती है आपकी छः से ग्यारह वर्ष तक, ठीक है। और इस स्टेज में school, peer groups, friends, neighbours, इन सब का तो रोल होता ही होता है, साथ में मास मीडिया यानी कि अखबार पढ़ना, न्यूज़ वगैरह देखना, टीवी देखना, ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं शामिल होनी स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि बच्चा स्कूल जाने स्टार्ट कर देता है तो वो मैगजीन पढ़ना स्टार्ट करे कर देगा कार्टून वाली, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उसकी लाइफ में ऐड होना स्टार्ट हो जाती हैं। अब देखिए इस स्टेज में पीयर ग्रुप्स का जो रोल है ना वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है और टीचर्स का जो रोल है वो कम होना स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए मैंने पीयर ग्रुप्स का ऊपर बताया था, अब इस स्टेज में ये जो अर्ली चाइल्डहुड स्टेज थी ना, इसमें तो जो पीयर ग्रुप्स का सदस्य वो पहली बार बनता है, लेकिन यहाँ पे जो ये सदस्य बना है ना, तो इस पीयर जो ग्रुप्स है ना, इसका रोल है ना वो बढ़ने लग जाता है, यानी कि इनकी बातें मानना वो स्टार्ट कर देता है, इनसे इन्फ्लुएंस होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। बस इतना ही था इसमें मिडल वाले में। नेक्स्ट देखते हैं एडोलेसेंस, ये होती है किशोर अवस्था, ये होती है ग्यारह से अठारह वर्ष तक। इस स्टेज में बच्चे सबसे ज़्यादा इफेक्ट होते हैं उसके पीयर ग्रुप्स में, देखिए जब बच्चा 11 से 18 के एज में आता है ना, तो वो क्या करता है, वो सबसे ज़्यादा एक्टिव हो जाता है अपने पीयर ग्रुप्स के अंदर, ठीक है, सबसे ज़्यादा बातें मानना स्टार्ट कर देता है। वो उसे सिर्फ और सिर्फ दोस्त ही पसंद होते हैं, उनके साथ घूमना फिरना खाना ये सब चीज़ें करता है वो। और फैमिली क्या लगने लगती है उसको, गलत लगने लगती है, जैसे माता पिता का टोकना उसको बार बार, ये सब चीज़ें उसे पसंद नहीं आती इस एज के अंदर, ठीक है। देखिए क्या लिखा है मैंने, अब इस स्टेज में बच्चे पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट उसके पीयर ग्रुप्स का होता है, वह अपने ग्रुप्स का एक्टिव मेंबर बन जाता है, ठीक है, यानी कि वह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस अपने फ्रेंड्स या अपने पीयर ग्रुप्स को देने लग जाता है इस एज के अंदर। बच्चा अपनी फैमिली से दूर होने लगता है, उसे रोक टोक क्या नहीं होती, पसंद नहीं आती इस एज में। इस स्टेज में मास मीडिया का भी रोल होता है। भाई मास मीडिया मैंने बता दिया आपको, टीवी वगैरह देखना स्टार्ट कर देगा, मोबाइल रखना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं उसकी किशोरावस्था के अंदर। अब और क्या होता है, देखिए चेंज इन सोशल बिहेवियर, जैसे कि भाई उसने क्या किया, अपने माता पिता की जो रोक टोक है उसे पसंद नहीं आ रही, तो वो उनसे कम बातें करेगा, उनसे दूर दूर रहने की कोशिश करेगा, तो उसके नेचर में चेंजमेंट आया है ना, तो चेंज इन सोशल बिहेवियर या पीयर ग्रुप्स का इन्फ्लुएंस बढ़ना, मैंने आपको अभी बताया, अब जो पीयर ग्रुप्स हैं उनकी बातें वो सबसे ज़्यादा मानना स्टार्ट कर देता है, ठीक है ना, उन्हीं के साथ वो रहना पसंद करेगा, खाना पीना घूमना ये सब कब स्टार्ट करेगा, एडोलेसेंस एज के अंदर करेगा, नए सोशल ग्रुपिंग करेगा, यानी कि नए नए दोस्त बनाएगा, ठीक है। तो ये सब किसकी प्रॉपर्टी है, ये एडोलेसेंस की प्रॉपर्टी है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट एक होता है ग्रुप आइडेंटिटी, टर्म है ये एक ग्रुप आइडेंटिटी। ये क्या होती है, देखिए ग्रुप आइडेंटिटी है ना, इसमें है ना बच्चा है ना अपने आप को किसी अलग प्रकार की जो सिचुएशन है या ग्रुप है उससे जोड़ने की कोशिश करता है। जैसे मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया है उससे आप समझ जाओगे। जैसे आप अपने बच्चे के साथ है ना किसी मॉल में गए हैं, तो आपने देखा होगा, या किसी मॉल में या किसी मेले के अंदर आप गए हैं, तो वहाँ पे क्या होता है ना, जब बच्चा अपने स्कूल के बच्चों को देखता है या ठीक है, या उस इंसान को देखता है ना जिसको वो जानता है, तो वो अलग सा बिहेव करता है, वो खुश हो जाता है, अरे ये तो मेरे स्कूल का बच्चा है। या फिर वो अपने स्कूल की जो ड्रेस है वैसे ही ड्रेस में किसी बच्चे को देख लेता है, तो वो ऐसे रिएक्ट करता है, ये तो मेरे स्कूल की ड्रेस है, या मेरे स्कूल का बच्चा है, या मेरी क्लास का बच्चा है। यानी उसने क्या किया, जैसे ही उसने दूसरे बच्चे को देखा उसने अपने आप को स्कूल से, अपनी क्लास से क्या कर लिया, जोड़ लिया। इन सब चीज़ों से उसको क्या मिलती है, खुशी मिलती है। इसको बोलते हैं ग्रुप आइडेंटिटी, यानी कि उसकी अपनी एक आइडेंटिटी है जिससे देखकर वो क्या हो रहा है, खुश हो रहा है, ठीक है। और ग्रुप आइडेंटिटी क्या है ना, एक तरह की हमारी नीड होती है, इसकी हमें ज़रूरत होती है, जहाँ पे हम क्या करते हैं, एक दूसरे से अपने आप को जोड़ने की कोशिश करते हैं और जिससे हमें कैसा फील होता है, अच्छा फील होता है, ठीक है। तो इसे बोलते हैं ग्रुप आइडेंटिटी। आप ये टर्म है ना याद रखना, मतलब इनका मतलब पता होना चाहिए आपको, ग्रुप आइडेंटिटी क्या है। वहाँ पे अप्लाइड क्वेश्चन आएंगे, जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ ना, इसी तरीके से आपको एग्जांपल मिलेंगे। वो बता देगा कि एक बच्चा है वो मॉल में गया अपने पापा के साथ और वहाँ पे उसने अपने क्लास के दूसरे बच्चे को देखा और उसे देखकर वो खुश हो गया और उसने बोला कि अरे ये तो मेरी क्लास का बच्चा है। तो वो यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी शो कर रहा है, तो वहाँ पे फिर आपको एग्जाम्पल दे देंगे, ऑप्शंस दे देंगे, भाई ग्रुप आइडेंटिटी है या जेंडर इक्वलिटी है, तो वो इस टाइप की चीज़ें आपको ऑप्शंस बना के दे देंगे। तो आपको इन चीज़ों का मतलब पता होना चाहिए, इंग्लिश के लाइन से मतलब नहीं है।
तो ये चीज़ें मैं क्यों कर रहा हूँ, ऐसे एग्जाम्पल क्यों उठा रहा हूँ, ताकि आपके दिमाग में वर्ड का मतलब सेट हो, अब उसका मतलब क्या है, फिर वो आपको चाहे इंग्लिश में दे दे, चाहे हिंदी में दे दे, किसी भी लैंग्वेज में दे दे, चाहे वो आप उस चीज़ को आसानी से टैकल कर लोगे, ठीक है। देखिए अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, Role of teacher and school in socialization of child, यानी कि बच्चे के समाजीकरण के अंदर टीचर का और स्कूल का क्या रोल होता है। देखिए स्कूल का माहौल कैसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। भाई माँ बाप है, जब बच्चे को स्कूल डालता है क्या देखता है वो, अब स्कूल तो सही जगह पे है ना, ऐसा तो नहीं है ना कभी एकदम ऐसी जगह हो भाई पहुंचना ही बच्चे के लिए मुश्किल हो जाए, ठीक है, या बच्चा कभी जरूरत पड़े तो अकेला वहाँ से आ भी ना सके, इस टाइप का स्कूल तो नहीं है ना। तो क्या होना चाहिए, माहौल अच्छा होना चाहिए, क्योंकि बच्चे इनडायरेक्टली भी कहाँ से सीखते हैं, स्कूल से ही सीखते हैं, ठीक है ना, जिसको हमने बताया था पिछली क्लास में हिडन करिकुलम, यानी काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बच्चे के दिमाग में इनडायरेक्टली जाती हैं, ठीक है। तो स्कूल का बहुत ज़्यादा रोल होता है। देखिए जो लर्निंग क्या है, learning is a social activity, इसलिए बच्चों को collaboration, group activity, group play, ये सब चीज़ें करवानी चाहिए ताकि क्या हो, इससे बच्चे का समाजीकरण हो। अब देखिए, अब टीचर्स के बारे में बात करते हैं। टीचर्स को बच्चों से अच्छी आदतें सिखानी है, जैसे झगड़ा न करना, अच्छे से बातें करना, अपना होमवर्क टाइम पे करना, जो घर से खाना लेके आ रहा है उसको समय पर वो खाएगा। तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं, ये सब चीज़ें सिखानी चाहिए, ठीक है, बच्चों को। अब आगे बोल रहा है टीचर, देखिए बच्चे के लिए सब कुछ होता है, ये हमें भी पता है। जब छोटा बच्चा होता है ना, और जब वो कुछ भी, मैंने पिछले क्लास में भी इस चीज़ का एग्जाम्पल दिया था, जब टीचर उसको कुछ बताता है ना पढ़ाई की चीज़, तो बच्चा घर पे आया, हो सकता है टीचर ने गलती से वो चीज़ गलत बता दी हो, तो अगर आप बच्चे को बताएंगे ना अब बेटा ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे होगी, तो वो मना करेगा, वो मानेगा ही नहीं, वो कहेगा नहीं मेरे टीचर ने तो ये बताया था और जो टीचर ने बताया है वही सही है। तो इतना ज़्यादा इफेक्ट होता है बच्चे के ऊपर टीचर का, ठीक है ना। तो इसलिए टीचर को क्या कैसा होना चाहिए, टीचर का जो व्यक्तित्व है ना वो अच्छा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं खुद अब इसका प्रभाव बच्चे के ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। तो देखिए इन सभी क्रियाओं से क्या होता है, बच्चों का socialization होता है। देखिए ये एक छोटा सा टॉपिक है, मैंने आपको ये भी बता दिया कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। आप जो पी वाई क्यू मैंने डाल रखी है प्लेलिस्ट, वहाँ से आप करोगे ना तो वहाँ पे आपको खुद पता चल जाएगा अब socialization में कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.